हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vishal Gautam 783 पर। आज है 19 अप्रैल 2023 और आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं 19 अप्रैल 2023 के डेली Current Affairs के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप उस वीडियो को देख पाएँ। आज की इस वीडियो की PDF फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो आप पूरा वीडियो को ध्यान से देखिए और वीडियो के लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व धरोहर दिवस कब मनाया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 18 अप्रैल। तो हाल ही में विश्व धरोहर दिवस 18 अप्रैल को मनाया गया है। प्रत्येक वर्ष 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस के रूप में मनाया जाता है। विश्व विरासत को संरक्षित करने की आवश्यकता के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए एक ही समय में मानव विरासत का जश्न मनाने के लिए स्मारक और स्थलों पर अंतर्राष्ट्रीय परिषद द्वारा इस दिन को नामित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य हाल ही में राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2022 में शीर्ष पर रहा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश राज्य हाल ही में राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2022 में शीर्ष पर रहा है। हाल ही में नवीन और नवीनीकरणीय ऊर्जा मंत्री द्वारा राज्य ऊर्जा दक्षता सूचकांक 2021-22 जारी किया गया है। यह सूचकांक alliance for an energy efficient economy के सहयोग से ऊर्जा दक्षता ब्यूरो द्वारा विकसित किया गया है। इसके द्वारा ऊर्जा दक्षता में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की वार्षिक प्रगति का आकलन किया जाता है। अब आंध्र प्रदेश जो राज्य है, इसकी स्थापना 1 नवंबर 1956 को हुई थी। आंध्र प्रदेश की राजधानी विशाखापट्टनम है। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगनमोहन रेड्डी और आंध्र प्रदेश के राज्यपाल हैं S Abdul Nazeer. Next question है, किस भारतीय अभिनेता को टाइम मैगजीन के प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी शाहरुख खान। तो भारतीय अभिनेता शाहरुख खान को टाइम मैगजीन के प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया गया है।
टाइम मैगजीन की ओर से दुनिया के 100 सबसे प्रतिभाशाली लोगों की लिस्ट जारी की गई है। इसमें दुनिया के बिजनेसमैन से लेकर गायक, राष्ट्राध्यक्ष, कलाकारों और लेखकों को शामिल किया गया है। टाइम पत्रिका की इस लिस्ट में अभिनेता शाहरुख खान और निर्देशक एस एस राजामौली के साथ-साथ भारतीय अमेरिकी लेखक सलमान रुश्दी का भी जिक्र किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्री द्वारा बंदरगाहों पर 11वें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नितिन गडकरी। तो केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी द्वारा बंदरगाहों पर 11वें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित किया गया है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने मुंबई में आयोजित बंदरगाहों, नौवहन और रसद पर 11वें द्विवार्षिक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर पूर्वी भारत के पहले एम्स का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गुवाहाटी। तो उत्तर पूर्वी भारत के पहले एम्स का उद्घाटन गुवाहाटी शहर में किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने असम के चांगसारी में आयोजित एक समारोह में गुवाहाटी एम्स राष्ट्र को समर्पित किया। पीएम मोदी ने नलबाड़ी, नागांव और कोकराझार में 3 मेडिकल कॉलेजों का भी उद्घाटन किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय विमानन सुरक्षा मूल्यांकन का आयोजन किया? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अमेरिका। तो अमेरिका देश ने अंतर्राष्ट्रीय विमानन सुरक्षा मूल्यांकन का आयोजन किया। अंतर्राष्ट्रीय विमानन सुरक्षा मूल्यांकन हाल ही में अमेरिका के संघीय उड्डयन प्रशासन द्वारा आयोजित किया गया था। इसमें पाया गया कि भारत हर अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा मानक को पूरा करता है। फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन के अनुसार भारत की अंतर्राष्ट्रीय विमानन सुरक्षा आकलन को श्रेणी 1 के रूप में रखा जाना जारी रहेगा। अब अमेरिका जो देश है वो उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में स्थित है। अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी है। अमेरिका की मुद्रा है अमेरिकी डॉलर और अमेरिका देश के राष्ट्रपति हैं जो बाइडन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल 2023 में शतक लगाने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी वेंकटेश अय्यर। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं वेंकटेश अय्यर। यही आईपीएल 2023 में शतक लगाने वाले पहले भारतीय बने हैं।
कोलकाता नाइट राइडर्स के स्टार ऑलराउंडर वेंकटेश अय्यर ने मुंबई इंडियंस के खिलाफ शानदार शतक लगाया। अय्यर इस सीजन शतक लगाने वाले पहले भारतीय बन गए हैं और साथ ही यह आईपीएल 2023 का दूसरा शतक था। अय्यर से पहले इंग्लैंड के बल्लेबाज हैरी ब्रूक ने शतक जड़ा था। हैरी ब्रूक सनराइजर्स हैदराबाद की टीम से आईपीएल में खेलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी वर्किंग ग्रुप की सौवीं बैठक का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, वाराणसी। तो भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी वर्किंग ग्रुप की सौवीं बैठक का आयोजन वाराणसी शहर में किया जा रहा है। भारत की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी वर्किंग ग्रुप की सौवीं बैठक उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर में आयोजित की जा रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट का आयोजन किस शहर में किया जाएगा? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, चेन्नई। तो एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट का आयोजन चेन्नई शहर में किया जाएगा। भारत 3 से 12 अगस्त तक पहली बार एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट की मेजबानी करेगा। इस टूर्नामेंट का आयोजन चेन्नई शहर में किया जाएगा। चेन्नई में आखिरी बार 2007 में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी कार्यक्रम के रूप में एशिया कप का आयोजन किया गया था। यह एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट का सातवां संस्करण है और इसे चीन के हांगझोउ में होने वाले एशियाई खेलों के तैयारी के रूप में आयोजित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने फेमिना मिस इंडिया 2023 का ताज अपने नाम किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, नंदिनी गुप्ता। आप इमेज में भी देख सकते हैं, ये हैं नंदिनी गुप्ता। इन्होंने ही फेमिना मिस इंडिया 2023 का ताज अपने नाम किया है। राजस्थान की नंदिनी गुप्ता को 16 अप्रैल 2023 को उनसठवीं फेमिना मिस इंडिया 2023 का ताज पहनाया गया। इसके लिए एक भव्य समारोह का आयोजन इम्फाल के खुमान लंपक स्टेडियम मणिपुर में किया गया था। दिल्ली की श्रेया पूंजा पहली रनर रहीं और मणिपुर की थुना ओजम स्ट्रेला लोवांग दूसरी रनअप रहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आईआईटी में डीआरडीओ उद्योग अकादमी उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया गया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आईआईटी हैदराबाद। तो आईआईटी हैदराबाद में डीआरडीओ उद्योग अकादमी उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन किया गया है।
भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान हैदराबाद में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन उद्योग अकादमी उत्कृष्टता केंद्र उद्घाटन किया गया है। डीआरडीओ के अध्यक्ष डॉक्टर समीर वी कामत ने आईआईटी हैदराबाद के परिसर में इस सुविधा का उद्घाटन किया। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा देश दुनिया का सबसे बड़ा नार्को स्टेट बना है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सीरिया। तो हाल ही में सीरिया देश दुनिया का सबसे बड़ा नार्को स्टेट बना है। सीरिया दुनिया का अग्रणी नार्को स्टेट बन गया है क्योंकि इसका आर्थिक अस्तित्व अब कैप्टागन के उत्पादन और निर्यात पर बहुत अधिक निर्भर करता है। नार्को स्टेट एक ऐसे राष्ट्र को संदर्भित करता है जहां अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण हिस्सा मादक दवाओं के अवैध व्यापार पर निर्भर है। अब सीरिया जो देश है वो एशिया महाद्वीप में स्थित है। सीरिया की राजधानी दमिश्क है। सीरिया की मुद्रा है सीरियन पाउंड और सीरिया देश के राष्ट्रपति हैं बशर अल असद। अब कल की वीडियो में मैंने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था, हाल ही में किसने अपनी coffee table book the banker to every Indian launch की है? इस क्वेश्चन का सही आंसर था ऑप्शन बी एसबीआई। तो हाल ही में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपनी coffee table book the banker to every Indian launch की है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में पीएम मोदी ने किस राज्य में रेलवे परियोजनाओं मेथेनॉल संयंत्र का शुभारंभ किया है? इस क्वेश्चन का सही आंसर आपको कमेंट में बताना है। अगर आपको ये वीडियो आज की हेल्पफुल लगी हो तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करना और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो चलिए चलते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।